कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में महिला डॉक्टर के साथ रेप और फिर उसकी हत्या करने के मामले में बंगाल सहित देश के कई हिस्सों में लगातार विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। इस मामले को लेकर ममता सरकार न सिर्फ़ विपक्ष के निशाने पर हैं, बल्कि टीएमसी के अंदर से भी उनके खिलाफ आवाज़ उठ रही है। बंगाल कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने एक बार फिर इस घटना को लेकर राज्य सरकार पर गंभीर निशाना साधा है। अधीर रंजन चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट में ममता सरकार की तरफ़ से इस केस में पैरवी कर रहे प्रसिद्ध वकील कपिल सिब्बल से केस से खुद को अलग करने की गुजारिश की है। उन्होंने कहा कि कपिल सिब्बल एक बड़े वकील हैं, उनको इस केस से अपना नाम पीछे ले लेना चाहिए, ये मेरी गुजारिश है। सिब्बल को बंगाल की आम जनता के गुस्से को देखते हुए पीछे हट जाना चाहिए। मीडिया से बात करते हुए अधीर रंजन चौधरी ने कहा, अपराधियों की तरफदारी ना करे तो बेहतर है, क्योंकि आप कभी लोकसभा के चुने हुए जनप्रतिनिधि थे, अभी भी राज्यसभा के मेंबर हैं। उन्होंने आगे कहा, आम लोगों में आरजीकर अस्पताल की घटना के बाद जो क्रोध है, वह ज्वालामुखी की तरह निकल रहा है। उसे देखते हुए सिब्बल को सोचना चाहिए। बंगाल की मुख्यमंत्री डॉक्टर की मौत के बाद उनके परिवार से मिली और उनको लुभाने की कोशिश करते हुए कहा कि आपको 10 लाख रुपए मिल जाएँगे, चुप हो जाओ। कपिल सिब्बल को भी कम राशि नहीं देंगे। ममता बनर्जी के पास बहुत पैसा है, जो हमारे टैक्स का पैसा है। सोशल मीडिया का ज़िक्र करते हुए अधीर रंजन चौधरी ने कहा, सिब्बल साहब सोशल मीडिया पर अब जो देखने को मिल रहा है, उसे देखकर बुरा लगता है। सोशल मीडिया पर आपके खिलाफ बुरा भला लिखा जा रहा है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। आप कभी हमारे पार्टी के नेता थे और मानव संसाधन मंत्री थे, छोटे मोटे मंत्री तो नहीं थे आप। ये सारी चीज़ों के मद्देनजर आपको इस केस से खुद को वापस ले लेना चाहिए, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। वही हंगामे के बीच मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने पीएम मोदी को पत्र लिखा है। इस पत्र में ममता बनर्जी ने देश में बलात्कार के मामले में बढ़ोतरी को लेकर चिंता ज़ाहिर की है। ममता ने पीएम मोदी से इस मामले में गिड़गिड़ाते हुए एक्शन की मांग की है। ममता बनर्जी ने पीएम मोदी को लिखे गए अपने पत्र में कहा कि मैं आपके ध्यान में लाना चाहती हूँ कि देश भर में बलात्कार के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार कई मामलों में बलात्कार के साथ हत्या भी की जाती है। यह देखना भयावह है कि देश भर में प्रतिदिन लगभग नब्बे बलात्कार के मामले होते हैं। इससे समाज और राष्ट्र का विश्वास और विवेक डगमगाता है। ममता बनर्जी ने अपने पत्र में कहा है कि हम सभी का कर्तव्य है कि हम रेप की बढ़ती घटनाओं को समाप्त करें ताकि महिलाएँ सुरक्षित महसूस करें। ऐसे गंभीर और संवेदनशील मुद्दे को कठोर केंद्रीय कानून के माध्यम से व्यापक तरीके से संबोधित करने की आवश्यकता है, जिसमें ऐसे जघन्य अपराधों में शामिल व्यक्तियों के खिलाफ कठोर सजा का प्रावधान हो। ममता बनर्जी ने पीएम मोदी को लिखे गए अपने पत्र में आगे कहा है कि ऐसे मामलों में त्वरित न्याय सुनिश्चित करने के लिए, ऐसे मामले में त्वरित सुनवाई के लिए फास्ट ट्रैक विशेष अदालतों की स्थापना पर भी प्रस्तावित कानून में विचार किया जाना चाहिए। ऐसे मामलों में सुनवाई पंद्रह दिन के भीतर पूरी की जानी चाहिए। फ़िलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अपडेट के लिए बने रहिए live tv news के साथ।